Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का जो हमारा लेक्चर चल रहा था उसका नेक्स्ट टॉपिक, या यूं कहें चैप्टर टू ई, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से अब मैं उम्मीद कर रहा हूं ये टू ई का क्या मतलब है, बात समझ रहे होगे। हम लोग, मैं किसको फॉलो कर रहा हूं, पीसीआई का जो सिलेबस है मैं उसको फॉलो कर रहा हूं, ठीक है ना। बुक्स वगैरह में टू थ्री फोर करके दे रखा है। तो टू ई जो हमारा स्टार्ट हुआ था उसका लेक्चर नंबर टू, टोटल कितने लेक्चर होंगे इसमें? चार लेक्चर होंगे, ठीक है ना। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं peptic ulcer. Peptic ulcer को हम लोग कहीं ना कहीं फार्माकोलॉजी में पढ़ चुके हैं। अगर उसका क्लासिफिकेशन याद है तो उसके क्लासिफिकेशन को उठा करके इसके फार्माकोलॉजिकल एक्शन में लिख सकते हो। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो peptic ulcer क्या होता है हम सबको पता है। पेट के अंदर, जैसे मान लो पेट की ये परत है तो यहाँ पे ना छाले जैसे पड़ जाते हैं, है ना। ये हमने सीखा भी था, जाना भी था फार्माकोलॉजी में। तो आप फटाफट देखें क्या बोल रहा है ये। ओके, तो कह रहा आ सोर, सोर होता है जख्म, एक घाव। सोर क्या होता है? जख्म होता है, घाव होता है। That develops on the lining of the oesophagus. Lining मतलब जो सबसे अंदर की परत होती है उसे लाइनिंग कहते हैं। ईसोफिगस की परत में या स्टमक की परत में या स्मॉल इंटेस्टाइन की जो सबसे अंदर की परत होती है वहां पे कोई जख्म अगर हो जाए तो उसको हम लोग कहते हैं peptic ulcer. क्लियर है? ठीक है। Ulcers occur when stomach acid damages the lining. होता क्यों है? जो स्टमक में एसिड बन रहा है और वो एसिड उसकी जो परत होती है उसको डैमेज कर देता है तो अल्सर बन जाता है, ठीक है। Of the digestive tract. Common causes include the bacteria, H pylori and anti inflammatory pain reliefs including aspirin. Generally कौन होता है? एक बैक्टीरिया होता है, हमने सीखा था ये बैक्टीरिया किस तरीके से फार्माकोलॉजी में देखा था हम लोगों ने। बैक्टीरिया क्या करता है, अपने आसपास के माहौल को बेसिक बनाने के लिए H plus ions को पेट के अंदर छोड़ता रहता है, तो पेट बहुत ज्यादा एसिडिक बना रहता है। उसकी वजह से भी वो जो एसिड बनता है फिर वो पेट की पर, जो लेयर होती है उसको डैमेज करता है। एंटी इंफ्लेमेटरी पेन रिलीफ जैसे एस्पिरिन टाइप की जो दवाएं हैं, एनएसआईडी वगैरह होती हैं, वो भी क्या करती हैं, पेट की परत जो होती है वहां पर उसको डैमेज करती हैं। अब upper abdominal pain is common symptom. ये पूरे पूरा क्या है हमारा पेट, देख रहे हो, ये पूरा एब्डोमेन होता है, ये अपर एब्डोमेन, यहां पर दर्द होना एक नॉर्मल सी बात रहेगी, ठीक है। Treatment usually include medication to decrease stomach acid. Treatment में जनरली क्या होता है, हम लोग कोशिश करते हैं एसिड को कम प्रोडक्शन करें। If it is caused by bacteria antibiotic may be required. अगर ये बैक्टीरिया की वजह से है तो हम लोग एंटीबायोटिक का भी इस्तेमाल करेंगे। Okay, aetiology, the most common cause of peptic ulcers are infection with the bacterium, यानी कि बैक्टीरिया की वजह से होने वाले इंफेक्शन की वजह से ही peptic ulcer होते हैं। और उस बैक्टीरिया का नाम क्या, one marks question, very important, Helicobacter pylori. And long term use of non steroidal anti inflammatory drugs NSAID such as ibuprofen और नेप्रोक्सेन सोडियम। अगर इसका लंबे समय से इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको peptic ulcer हो सकते हैं। पैथोजेनेसिस सिंपल सी बात है, जो अंदर की जो परत है, जो लेयर है, वो हमारी क्या हो जाती है, डैमेज हो जाती है। यानी कि जैसे सपोज हमारे पास ठीक है ना, ये पेट है तो अंदर की जो लेयर है यहां पर जो होती है वो डैमेज हो जाती है। तो चाहे बैक्टीरिया हो, अब देख लेते हैं हम लोग पैथोजेनेसिस क्या रहेगा, बैक्टीरिया हो, एनएसआईडी हुआ, स्मोकिंग हुआ, जेनेटिक हो गया, स्ट्रेस हो गया, ठीक है। ये क्या करेगा, इंपेयर्ड म्यूकोसल डिफेंस, जो म्यूकोसा को ऊपर बाइकार्बोनेट्स रहते हैं जो डिफेंस करता है उसको बर्बाद कर देंगे, चाहे ये हुआ, चाहे ये हुआ, चाहे स्मोकिंग हुआ। स्मोकिंग और स्ट्रेस डायरेक्ट बर्बाद भी कर सकते हैं या एसिड सिक्रेशन को बढ़ा देंगे। एसिड सिक्रेशन जब बढ़ेगा तो ये डैमेज करेगा। जब ये इंपेयर्ड हो जाएगा म्यूकोसा, ठीक है, तो अल्टीमेटली क्या बनेंगे, अल्सर्स बनेंगे। या जेडी सिंड्रोम होता है, जोलिंजर एलिसन सिंड्रोम होता है, उसमें एसिड बहुत ज्यादा बनता है, उस केस में अल्टीमेटली क्या हमारा जो म्यूकोसा है वो डैमेज हो रही है। सिंपल सी बात है, ये सारे फैक्टर मिलकर के म्यूकोसा को डैमेज कर रहे हैं और उसकी वजह से अल्टीमेटली क्या बन रहा है, अल्सर बन रहा है। क्लियर हो गया पैथोजेनेसिस। इस तरीके से हमारे अल्सर बन जाते हैं। अब क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें अगर हम लोग, तो यहां पर क्या क्या है हमारे पास क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में। Most common symptom is mid epigastric, बीच पेट के हल्का सा ऊपर, है ना, एब्डोमिनल पेन, वहां पे दर्द रहेगा। पेन जनरली ऐसा होता है कि टॉलरेट हो जाता है, लेकिन हल्का हल्का होता रहता है। Frequently we lived by, frequently relieved होगा, आर ई, ठीक है, आर होगा। फ्रिक्वेंटली रिलीव्ड, रिलीव्ड मतलब हो गया आराम मिल जाता है, जैसे एसिड बनता है बहुत ज्यादा तो खाना खा लेते हो तो एसिड थोड़ी देर के लिए क्या होता है, शांत हो जाता है, तो खाना खा लेते हो थोड़ी देर के लिए दर्द वगैरह शांत हो जाता है। तब पेन में भी एपिसोडिक, एपिसोडिक मतलब समय समय पे होगा। Worse during periods of emotional stress, और ये दर्द बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा अगर आपका इमोशनल स्ट्रेस, अगर स्ट्रेस बढ़ेगा तो दर्द भी बहुत ज्यादा बढ़ेगा। Many patient do not seek medical attention, कई सारे पेशेंट्स को डॉक्टर की जरूरत नहीं पड़ती है, दवाई की जरूरत नहीं पड़ती है। Constant pain, deeper ulcer penetration, अगर दर्द लगातार हो रहा है इसका मतलब जो आपका अल्सर है वो अंदर फाड़ करके घुस रहा है, मतलब वो छाला जो है आपके अंदर वाली लेयर तक घुस रहा है, मसल तक जा रहा है। Pain to the back penetration into the pancreas, अगर पैंक्रियास, पैंक्रियास भी अफेक्ट हो रही है इसका मतलब आपके बैक में पेन रहेगा। Diffuse peritoneal irritation, free perforation, खुले छेद, जैसे नहीं जख्म का खुला मुंह होता है, अगर फ्री परफोरेशन मतलब होता है छेद, अगर ये ऐसे खुले हुए हैं पूरी तरीके से तो डिफ्यूज पेरिटोनियल, यानी कि यहां पर डिफ्यूज पेरिटोनियल हमारा पेरिटोनियल वाला पार्ट होता है, वहां पर अगर इरिटेशन है, ठीक है ना, पेरिटोनियल उम्मीद करता हूं एचएपी में हम लोगों ने सारी टर्मिनोलॉजी सीखी थी तो आप पेरिटोनियल का मतलब समझते होगे। तो वहां पे फ्री परफोरेशन होते हैं, छेद, इसका मतलब क्या है कि वहां पे खुले हुए छेद मौजूद हैं जो कि दिक्कत कर रहे हैं। तो कई सारे क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है हमारे पास जो याद हो आराम से उनको याद करना। नाउ नॉन फार्माकोलॉजिकल कॉमन है, हमें स्पाइसी हमें पेट वाली दिक्कतों में क्या है, जलन पैदा करने वाली चीजों को नहीं खाना है, स्पाइसी खाना नहीं खाएंगे, अल्कोहल नहीं पिएंगे, स्मोकिंग नहीं करेंगे, बहुत ज्यादा हैवी मील, हैवी मील का मतलब क्या है, बहुत ज्यादा हैवी, हैवी का मतलब होता है, एक होता है कि आ, पूरा पेट भर के खा लेना, और हैवी होता है भारी भरकम, जैसे कि नॉनवेज वगैरह हो गया, ये सब चीजें नहीं खाएंगे। Encourage small frequent low calorific meal, कम ताकत वाले जैसे खिचड़ी वगैरह हो गया, ठीक है, और थोड़ी थोड़ी मात्रा में ज्यादा बार खाएंगे, दिन में तीन बार ना खा के दिन में छह बार खाएंगे, थोड़ा थोड़ा खाएंगे और हल्का।
और हल्का खाना खाएंगे। अवॉइड अल्सरेटिंग ड्रग्स, जैसे अल्सर पैदा करने वाले ड्रग्स से बचेंगे, जैसे कि एनएसआईडी और कोर्टिकोस्टेरॉइड। फार्माकोलॉजिकल एक्शन देखो, अब जो तुम फार्माकोलॉजिकल एक्शन देखोगे तो तुमको याद आएगा peptic ulcer का जो हम लोगों ने क्लासिफिकेशन किया था, ठीक है, वही पूरा उठ करके यहां पर आ गया है। Reduction of gastric acid secretion, anti acid, ulcer protectives, ulcer healing drugs, anti H pylori drugs, ठीक है ना। तो सब कैटेगरी याद नहीं करोगे, इनके एग्जांपल सीधे सीधे याद रख लोगे, है ना। कौन कौन रेनिटिडिन इसके अंदर था, ओमेप्राजोल था, ठीक है। एंटी एसिड में कौन कौन सोडियम बाइकार्बोनेट्स होते हैं। अल्सर प्रोटेक्टिव सुक्रालफेट था यहाँ पर, अमोक्सिलिन, मेट्रोनिडाजोल वगैरह था, ठीक है। तो ये वही पूरी क्लासिफिकेशन आ गई peptic ulcer वाली जो हम लोगों ने फार्माकोलॉजी में सीखी थी। मजा आया ये देखकर, जिसको याद होगा कहेगा अरे वाह ये तो मजा आ गया, ये तो वही सारा लिखना है, है ना। तो चीजों को जहां लगे कि अच्छा अब जैसे यहाँ पे इस तरह कैटेगराइज कर रखा है, तुम लोग भी इस तरह कैटेगराइज कर दो, या यहाँ पे टेबल बना दोगे तब भी चल जाएगा। क्लासिफिकेशन, उसकी क्लासिफिकेशन को यहाँ लिख दोगे ना फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में, तब भी वैलिड है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि बिल्कुल छाप के यही पढ़ना तो यही छापा, वो पढ़ा तो वो छापा, जो याद है उसको लिखो, जहां जहां peptic ulcer कहीं पे आ जाए सेम लिख दो दवाइयों को, चल जाएंगी, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो अगेन ये अपना छोटू सा चैप्टर, सॉरी छोटू सा लेक्चर था, ठीक है। तो करना क्या है, पढ़ना है, रिवाइज करना है, और जितनी चीजें मैच हो रही हैं तुरंत रुको। छोटे लेक्चर होते हैं, बेशक ये दस पंद्रह मिनट के लेक्चर होते हैं, लेकिन यहां पर तुमको दिमाग से काम करना है। पढ़ते हो जो चीजें दूसरे लेक्चर या दूसरे टॉपिक से लिंकअप है उसको साथ में रख करके इस लेक्चर में कम से कम आधा पौन घंटा दो दूसरी चीजों को मैच करते हुए पढ़ो, ताकि वो भी रिवाइज होते चले और ये भी रिवाइज होते चले। बात समझ में आ रही है? बात बाकी मैं तो हुई, नंबर यहां मौजूद है मेरा, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.